2024 के प्री के लिए अब ज्यादा समय नहीं बचा है। देखा जाए तो अब एक से दो महीने के बाद आपको अपना सारा ध्यान सिर्फ और सिर्फ प्री पर ही फोकस कर देना होगा, क्योंकि यदि आप 2024 में यूपीएससी क्वालिफाई करना चाहते हैं तो ये बेहद ज़रूरी है कि आप प्री को बहुत ही सीरियसली लें और इसकी तैयारी के लिए बेहद ज़रूरी है कि आप सभी से इस एक इसके लिए एक प्रॉपर स्ट्रैटेजी तैयार कर लें। और इसीलिए आज के वीडियो में हम आपको यूपीएससी की तीन पिलर्स के बारे में बताएंगे जिनके ऊपर ही आप प्री की पूरी तैयारी की इमारत खड़ी कर सकते हैं। नमस्कार, स्वागत है आपका Prabhat Exam के यूट्यूब चैनल पर। एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां आपको मिलती है सभी कॉम्पिटिटिव एग्जाम से जुड़ी महत्वपूर्ण जानकारियां जो आपको किसी भी एग्जाम में सफल होने में काफी मदद कर सकती है। अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर पहली बार आए हैं तो हमें लाइक और Subscribe जरूर कर लें और हमारे लेटेस्ट वीडियोस और अपडेट सबसे पहले आप तक पहुंचे उसके लिए बेल आइकन को प्रेस करना भी ना भूलें। तो आइए शुरुआत करते हैं आज की वीडियो की, जो है यूपीएससी प्री 2024 में सक्सेस दिलाएंगे ये तीन पिलर। पिलर नंबर वन, एनसीईआरटी की किताबें सभी विषयों के बेसिक्स को क्लियर करने के लिए मजबूत आधार का काम करती हैं। इन किताबों को उस क्षेत्र के विशेषज्ञ और शिक्षाविद की निगरानी में तैयार किया जाता है। इसमें दी गई सूचनाएं और तथ्य प्रमाणिक होते हैं। यही कारण है कि यूपीएससी में कई सवाल सीधे एनसीईआरटी से ही पूछे जाते हैं। कई स्टूडेंट्स एनसीईआरटी की किताबों को गंभीरता से नहीं लेते हैं, यही सरसरी तौर पर तेजी से इसकी सभी खंडों पर एक नजर डालेंगे, आगे बढ़ जाते हैं और कहते हैं कि एनसीईआरटी की किताबें पढ़ ली। ऐसा करके वो अपना नुकसान करते हैं, क्योंकि गंभीरता से नहीं पढ़े हो, होने के कारण कई बार आसान सवालों का भी वो सही जवाब नहीं दे पाते हैं। यूपीएससी की तैयारी कर रहे स्टूडेंट्स को एनसीईआरटी की 6 से लेके 12वीं क्लास तक की प्रत्येक पुस्तकें के हर टॉपिक को गंभीरता से पढ़कर उसके शॉर्ट नोट्स बना लेना चाहिए। स्टूडेंट्स चाहे किसी भी स्ट्रीम का हो, उसे एनसीईआरटी की किताबों का नजरअंदाज नहीं करना चाहिए। बेसिक्स के साथ कॉन्सेप्ट भी क्लियर करना चाहिए। एनसीईआरटी की टेक्स्ट बुक पढ़ने के बाद यूट्यूब पर संबंधित सूचनाएं और जानकारियां वीडियो के माध्यम से समझनी चाहिए या फिर गूगल पर सर्च करके नोटबुक में अलग से नोट कर लेना चाहिए। एनसीईआरटी की सभी किताबों को यदि फोकस होकर रोज तीन घंटे लगभग पढ़ते हैं तो तीन महीने में सभी सब्जेक्ट कवर हो सकते हैं। लेकिन यदि आपको लगता है कि आप इतने समय में एनसीईआरटी की इतनी सारी किताबों को पूरा कवर नहीं कर सकते हैं तो आपको चिंता करने की कोई ज़रूरत नहीं है। प्रभात बुक्स आपके लिए लेकर आया है एनसीईआरटी की जिस्ट बुक, जिसमें आपको क्लास 6 से लेके 12वीं तक की एनसीईआरटी की पूरी समरी एक ही जगह पर मिल जाएगी। ये किताब एक आईएएस द्वारा लिखी गई है, जिन्होंने इसे खास यूपीएससी एस्पिरेंट्स को ध्यान में रखकर ही लिखा है। पिलर नंबर दो, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस। सफलता का मंत्र आगे की राह और सामना की जाने वाली चुनौतियों को जानने में है।
छुपा है। पिछले वर्ष के प्रश्न पत्रों को हल करने से ये पता चल जाएगा कि किस प्रकार के प्रश्न पूछे गए हैं, कौन से क्षेत्र से महत्वपूर्ण है, क्या प्रश्न स्थिर भाग या गतिशील भाग से अधिक है आदि। परीक्षा पैटर्न को समझने से उम्मीदवार के लिए प्रक्रिया आसान हो जाती है। परीक्षा पैटर्न को समझने, इसे क्रैक करने के प्रमुख तरीकों में से एक है। पिछले वर्ष के प्रश्न पत्र का हवाला देकर पाठ्यक्रम हर वर्ष के बारे में जानकारी एकत्र की जा सकती है। अंकों के महत्व जैसी कुछ चीजें भी निर्धारित की जा सकती हैं जो उम्मीदवार को अपनी तैयारी की रणनीति तैयार करने में मदद करती है। परीक्षा में पूछे जाने वाले प्रश्नों के प्रकार, प्रकृति और प्रारूप की विकसित समझ पिछले वर्ष के प्रश्न पत्र को हल करके जानी जा सकती है। और प्रीलिम्स में वस्तुनिष्ठ प्रकार के प्रश्न पूछे जाते हैं तो ये बहुत महत्वपूर्ण हो जाता है। साथ ही विशेष रूप से विभिन्न वर्गों के लिए जटिलता का स्तर भी समझा जाता है। एक बार जब प्रश्न प्रारूप की प्रकृति को जान लेंगे तो वास्तविक परीक्षा में प्रश्न पत्र को समाप्त करने का कम समय लगेगा। पिछले वर्षों के प्रश्न पत्रों को हल करने से आपको तैयारी की रणनीति में मदद मिलेगी। उम्मीदवार अपनी तैयारी का आकलन कर सकते हैं और प्रगति को ट्रैक कर सकते हैं। कमजोर क्षेत्रों को इंगित किया गया है और आपको तैयारी प्रक्रिया में आवश्यक परिवर्तनों का एहसास करा सकती है। स्व मूल्यांकन यूपीएससी की तैयारी का एक महत्वपूर्ण हिस्सा है। जब आप पिछले वर्षों के प्रश्न पत्रों को हल करेंगे तो आपको अपनी तैयारी का स्तर का अंदाजा हो जाएगा। आप गलतियां करते हैं और आप उनसे सीखते हैं। गलती का विश्लेषण करें और अपनी रणनीति को फिर से परिभाषित करें। ये निश्चित रूप से आपकी परीक्षा में बेहतर प्रदर्शन में मदद करेगा। पिलर नंबर तीन, करंट अफेयर्स। करंट अफेयर्स राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय महत्व की घटनाओं को संदर्भित करता है, जो सीएससी, बैंक आदि जैसी प्रतियोगी परीक्षाओं के दृष्टिकोण से प्रासंगिक होता है। परीक्षा प्रारूप में बदलाव के साथ समसामयिक घटनाक्रम में से संबंधित प्रश्नों से प्रतियोगियों से चयन में प्रमुख भूमिका निभाई है। करंट अफेयर्स की तैयारी करने के लिए सबसे अच्छा तरीका दैनिक समाचार पत्र की प्रेस इंफॉर्मेशन ब्यूरो पीआईबी और योजना पत्रिका जैसे विश्वसनीय सोर्सेस को फॉलो करना चाहिए। आईएएस परीक्षा, सरकारी परीक्षा या किसी अन्य प्रतियोगी परीक्षा में सफलता के लिए समसामयिक घटनाक्रम की अच्छी समझ आवश्यक है। समसामयिक घटनाक्रम इतिहास, भूगोल, अर्थव्यवस्था, पर्यावरण और पारिस्थितिकी, राजनीति, विज्ञान और प्रौद्योगिकी आदि जैसे विषयों का विस्तार स्पैन करता है। यूपीएससी परीक्षा की तैयारी करते समय प्रतियोगियों को ये तय करने में कठिनाई होती है कि कौन सी खबरें पढ़नी चाहिए और किन से बचना चाहिए। यहीं पर विशेषज्ञों का मार्गदर्शन काम आता है। प्रतिदिन देश और दुनिया में घटित होने वाली घटनाओं की एक पूरी श्रृंखला होती है। अब इस शोर शराबे के बीच आप आईएएस परीक्षा के लिए प्रासंगिक समसामयिक घटनाक्रम का चयन कैसे करते हैं?
ये तय करने में बहुत समय बिताने की बजाय कि कौन से समसामयिक घटनाक्रम का अध्ययन करें और फिर उन पर नोट्स बनाएं, यदि आप दैनिक समाचार विश्लेषण प्राप्त कर सकते हैं और विशेष रूप से आईएएस परीक्षा के लिए उन्हें विश्लेषित कर सकते हैं, तो हमारे चैनल को रेगुलरली फॉलो करें, क्योंकि यहाँ हम हर दिन आपके लिए करंट अफेयर्स से जुड़ी कंटेंट्स लेकर आते रहते हैं। तो अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आए, इसे अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें और अगर आपके पास हमारे लिए कोई भी सवाल है तो उसे कमेंट सेक्शन में लिखकर हमें जरूर बताएं। जल्द ही आपसे फिर मुलाकात होगी एक नए टॉपिक पर एक नए वीडियो के साथ। देखते रहिए Prabhat Exam। नमस्कार।